असलार को नाजरीन कोशिर खबर नाम है चुजब साहिल मीन तुन्धिस कदमत इसमाज हजर दो पेश खबरनों तफ्सील वजिर अजर्ण नरिंदर मोजियन चाज वर्ल्ड गौर्मेट सेंटर्स दुबाइ मंस खथाब करान वनमुद जे बार्त चाहिन हैं तरकी हिंदिस मोदान इसमाज ब्रॉप पकान ते यनुवल इस वक्त समाज आई से बारत दुन्यूक त्रेम बोर्ड स्टार्ट अप एको स सिस्टम यल्तिमों वन्जे आत्मंश्य सरकारुक सबका साथ सबका विश्वास प्रोग्राम सेट हुई मदद करान कि दिया है कि हम आज भारत के युवाओं के लिए नए आउसर बना रहे हैं उसके स्कील डेवलप्मेंट पर फोकस कर रहे हैं बहुत कम समय में ही भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम याने स्टार्ट अप एको सिस्टिम का इतना बड़ा जंप आज हम तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं रिजर्वशन भी दिया है हम आज वादी कशिर मस्यती बिजली लॉनन हिंस शहर पर करना दोरान अज्टा माकमें बिजली मस्कां करनवल कया मुलाइजम जांप आख सपीत प्रेथ विजे मतलिक पावर सिटेशन पेट ताइनात मुलाइजमन हिंजला परवाईंद इल्जाम लुको तरफ आएद करना आओ त चाज सिरनगर के परिमपूर अलाकस मस्यती आख वाक पेशामत याद दोरान माकमें बिजली मस्कां करनवल आख इनस्पेक्टर तरसीली लॉनन शेहर पर करना दोरान जांप आख सपीत जांप आख मुलाइजमन से शिनाखत यती अम्तियाज आजमन चटबल सिरनगर सिंद अम्लिमाज अन्यून युद्धन तिमन मलाईजमन खलाप सखतकार वाई अम्लिमाज अन्यी येजला पर वाई सूट येथ वाक पेश येथ इनसानी जू जाईच सब्दन लटपूर हमले के सब्द्ध वर दिस हवाले चाज बारतिया जन्नता पार्टी तरप मारे सब्द्ध बिते अहलकारन हवाले लटपूर अला किसम तक्रीब इनसान्ज करना हामुटिया दौरान ये मन अहलकारन जबरदस्त अलफाजन मन खराज पेश करना हूँ येलजन वजीर अजम नरिंदर मोदी ते अलजी मनुशनान ट्वीट करान अहलकारन खराज पेश करित्वोंज ये मन अहलकारन जबरदस्त करना हमेश याद करना ताइपाओ चैताजिब वेरी जुसाज कुन्वोसमेंज उस इसके दोही लेतपूर अलाकसमेंज जोरदार माइन बलास्ट सपुद्मूत याद दौरान अलपल तजीख होत ज़ाद सियार पेफ एफ एहलकार जांबाहक सपुद्मीट आइज कि यह जो काला दिन है और बेगुना हमारे जो जवान यहां पे शेहिद हुए थे उसका बदला तो भारत मरश ने जो है वो लिया क्योंकि आज की जो गोर्मेंट है हमारी और जो हमारे मुलक की सरवराई कर रहे है आज दुनिया में हिंदोस्तान की डेमोक्रेसी का और यहां की सरकार का जो है वो डंका जो है वो बज़ रहा है उसका कारण यह है कि एक बहुत ही शेशत परदानमंत्री और सरकार हमारे पास है और आज के इस दिन को मैंने पहले ही कहा है कि यह काला दीबस है लेकर अगर हम देखेंगे तो चौती बरस से जम्मू कश्मीर में जो है बेगनाव लोगों का जो है वे खून भाया जा रहा है आज के दिन पर मैं उन बहादर नवज़वानों को सल्यूट भी करता हूँ और उनके परिवार के साथ सवेधना प्रेक्ट भी करता हूँ और जम्मू कश्मीर की जनता और खसूसन तोर पर कश्मीर की जनता को मैं आज के दिन पर ये मुवारक बात भी देता हूँ से अरपन करना चाह रहे हैं और यहां आके हम लोग को एकडम सेफटी महसुस हो रहा है एकडम आराम से हैं हम लोग बहुत खुश है यापर और जो जो आर्मी का वो जो दुख है वो हम कभी भूल नहीं पाएंगे उनके जो देश के लिए शहीद हुए उन लोग को कभी हम करिए बहुत सेफटी से अपना चल रहा ही यहां पर हम लोग को कोई तकलिफ नहीं है यहांकि जो पपलिक है बहुत हेल्पिंग पफ्लीक है है बहुत अच्छे सबस्कार चाहिए धिस के लिए यह वजब हम लोग के लिए कोगल करने के लिए किone वजीर आजम नरेंदर मोदी ये यमरत ने वह में तरीक जमु कशीर हूं दोर करन वैल चैज जेवह समस दोर इस पेशनेजर सिकूर्टी है सखत बंद बस करना आमिज ये वजीर आजम नरेंदर मोदी मौलाना आजाच सिटेडियम जेमिस मज़ एक असरेली खताब करन तच इ इंतिजाम या तरप मौलाना अजाद स्टेडियमस में तायरियन हत्मी शकल दिनस अलाव अजाद स्टेडियमस उंद पेक फोर्से आहलकार नहींज इजा फी नफ्रीत तायनात करना आमद्ज या पेर्ची जेमस सोबकें मुगतलिप अलावनमस फोर्से आहलकार उतरप खोसूसी नाक लागना आमद्ज या दुरान वाथ पक्विन तागाड़ वाल नहींज तलेशी हैन पत तिमन ब्रॉंप पकनुक इजाज़त दिन शेवान जेमस में सिकोर्टी सूरिथालत वजीर अजम नरिंदर मोदी से दिस दोर सवाल करना आमतन इंतिजामन हवाल चे मज़ीद तफसिलात जेम पेट पेश करान शिल्पा शर्मा अंदर जा रहे हैं उनकी तलाशी ली जा रही है पैचान पत्र पुछा जा रहा है सिक्योरिटी की बात करें तो इस समय कड़ी सुरक्षा ववस्था का इंतजाम जो है वो मुलाना आदाज स्टेडियम में किया गया है इसको लेकर चीफ सेकेडरी अटुल डुलू भी यहा पर पहुचे और साथ साथ डीजे पी आरेंजमेंट्स देखी जा रही है सुरक्षा ववस्था देखी जा रही है और साथ देखो तस्वीर में आपको दिखाना चाहूंगी जहांगी जहांपर कैमरे भी यहाँ पर लगाये जा रही है पूरी तरीके से इस समय सुरक्षा व और जो यहां से मिनी बस गुजरती थी उने भी फिलाल उनके आवज़ाई फिलाल बंद करती गई जैने पूरी तरीके जियाने की क्यामरे लगाए जा रहे है आदिकारी इहां पर पहुंजे पूरी तरीके से अरेंजमेंटि किस परकार से किया जाएंगे कि में स्टेडियम में एक भव या राली जो है वो देखने को मिलेगी जहापर बाजपा गैदक्षे रिविंदा रारा कि अगर बात कुरूं तो उनका क्यारा है कि जम सलाब एक उमर कर सामने आएगा जहापर लाखों के दादाद में लोग में मुलाना जाफ स्टेडियम में जहापर फॉंडेशन स्टोन अब नामतिनीं द्रमोदी जी जो है वो करेंगे और साथे साथ कई परे उजिनाओं का जो है वो उद्गाटन भी किया जाएगा तो एक भव या वाली जो है वो देखने को मली को जो मिसमेज़ जो आजब हारतीया जनता पार्टी तरप प्रेस कानफरंस हों सांज करना आमकी दोरान पार्टी जो मकशीरी है सदर रविंदर राइनान वोंज जो मुक्षिर मजची बीजेपी हन्यान मजबूत सब्दन तो इम्तिस सियोसी लीडर बीजेपी असमन्स शेमिल सब्दन असन यसन तिमन पजे तिमन यी वाचिवंज इस तिकबाल करने इलजन तिमोंज बार्तिया जन्ता पार्टी ची इंतिखाबन मजची निबापत प्रेथ वीजे तैयार रविंदर रैनान चाहाथ मोक्षिपट वजीर असमन्स दोरस हवाल कातकरान वनमुत जी मौलाना आजाद सिटेडिया मसमन सब्द आक तरीखी जलस यम्रत ने वही में तरीख मुनकद यमसित बार्तिया जन्ता पार्टी हिंद मजबूत आसनुक संदेश दे लूकंताम वाइदे़ आप ने जिकर किया अगर वो भी आते हैं तो हम दिल खोल कर उनका वी इस्तक्बाल करेंगी जम्मू कश्वीर में एसेंबली के एलेक्शन्स हो या पार्लिमेंट के एलेक्शन्स हो इसका फैसला इसका एलान एलेक्शन कमीशन आफ इंडिया करता है ये एलेक्शन कमीशन के एमबिट में उनकी जूरी डिक्शन में आता है कि वो पार्लिमानी एलेक्शन्स का एलान करें वो एसेंबली के एलेक्शन्स का एलान करें भारतिये जनल का पार्टी पार्लिमेंट एलेक्शन्स हो या एसेंबली एलेक्शन्स हो या कोई एलेक्शन जो जो एलान एलेक्शन कमिशन करेगा बीजेपी पूरे तरीके से तयार है रहनमों का आपने जिकर किया अगर वो भी आते हैं तो हम दिल खोल कर उनका भी इस्तक्बाल करेंगी जम्मू बड़ी खुशी की बात है कि हमारे देश के माननी ये प्रधान मंत्री श्रीमा नरेंद्र मोधी सहाब बीस फर्वरी सुबह ग्यारा बजे जम्मू आ रहे हैं माननी ये प्रधान मंत्री श्रीमान नरेंद्र मोधी सहाब के जम्मू आगमन पर यहां बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स उनका उद्गाटन होगा और ने बड़े प्रोजेक्ट्स का फांडेशन स्टोंस रखे जाएंगे वही जम्मू के मौलाना आज़ाद स्टेटियम में भारतिय जनता पाटी ने माननी ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी सहाब के जम्मू आगमन पर एक भवे रैली का आयोजन किया है लाखों की तादाद में जम्मू कश्मीर के लोग जम्मू कश्मीर की आवाम हमारे मलक के आंडरिबल प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंद्र मोधी सहाब का भवे स्वागत इस्तक्बाल बीस फरवरी सुबह ग्यारा बजे मौलाना आजाद स्टेडियम में करेंगे जो जम्मू कश्मीर के अंदर अमन खुशहाली और भाईचारे मजबूत हुआ है यह सब हमारी मरकजी हकूमत और हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब मोधी जनाब नरेंद्र पर्टी लिडर तो वरकर उतर पाएज़ जी मुझारी करना आमतिया दौरान एजाजस में शेमिल पार्टी लिडर तो वरकर मिनस्पल केमिटी हैं दन्जमदार नखलाप नारे अदमपोर्स मजरिश्वत सतरी रूजस पर चिता है में हवाले के याई पिरे हुकाम नजानते दिना आई ताहम चुन का कदम तुलनामुत यम्किन तेम सर्कन पेटियनस यत अहजाज करना स्पेट मजबूर सपहिई जो प्रष्टाचार का महौल मुनस्पल काउंसल उधुंपूर में चल रहा है उसी के विरोध में आज 35 पार्टी यहाँ पर दर्शन करे है गरीब लोगों को स्ताया जाता है परताड़ित किया जाता है encroachment के दाम पर उनको torture किया जाता है लेकिन बड़े बड़े लोग हैं जो सरमायदार लोग हैं बाजबास से जुड़े हुए लोग हैं उनको खुली 6 है ग्रीन जोन में बंगले बनाए हुएं कोई पूछने वाला नहीं है यहां थोड़ा सा एक नुकड कहीं किसी का बाहर हो जाता है तो उसके खिलाब पुलीस की कारवाई नोटिस उसको और उसको लगातार तंग किया जाता है इसी तरीके से रिवायत हाल जो है वो पिछले आठ वर्षों से एक ही पार्टी को दिया गया है किस कानून के तहट आठ वर्षों से अलाट्मेंट एक पार्टी को दी गई है इस बात को बार बार पूछा गया बार बार को कहा गया कि समझाएए पीचे इम्प्लाईज से युनाएट्स तरो और भड़ु से सम्झाए देमाच्ण बढ़ को का कदम तुलना आमुत यमकिन तिम एहजाज करना स्पट मजबूर सब्दन एहजाज में शेमिल मुलाइज मो तरपची इंतजामियास मंग करना आमुज जिती ही मसले इंजरावने सवाले गचन संजीद कदम तुलने ये युद्जन तिम दुबार सडकन पेटियनस मजबूर सब्दन और हमारा नारा है अगर रेजलाज़ेशन पाल सी नहीं तो घरवाप सी नहीं और ये जो जन साना बाज सब्द्रों के अंदर आप देनियोजस का देखे हो हो ये त्यारी जो है हमारी चार मार्च जन्नु चलो की हो रही है और ये परशासल एक बार फिर हम देनियोजस को इस सब्सक्राइब करेंगा आज हमारा यहां एक होने का एक और मकसिद भी है कि हमारे कुछ एहम तरीन मसाइल है जो सरकार में हमारे दबाए हुए है रेगलाज़ेशन तो गुजचता तीस साल से इन्होंने दबा कर रखी है लेकिन हमारे बत्र बत्र महीनों का पैसा भी द किनों का बगाया है यह देने के मूड में अभी तक नहीं है सुर्फ आडर्स निकालते हैं कादस बनाओ यह करो वो करो लेकिन हासिल अभी तक पिछले तीन महीनों से कुछ नहीं हुआ है अक्तोबर में एक आडर निकाला गया था कि इनकी पंडिंग वेजिज जो साबका हम आडर ने सिस वागत की